सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल को और प्रेज कीजिए इस बेल को ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले है बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राष्ट्रे जन्ता अदल के प्रमुक लालू प्रसाद यादव पर रांची की CBI कोट ने फैसला सुना दिया है देव घर चारा घोटाला केस में लालू यादव को कोट ने दूशी करार दिया है जबकि बिहार के पूर्व C.A.M. जगननात्मिशा को बरी कर दिया गया है उनके अलावा धुरुव भगत को भी बरी कर दिया गया है कोट के इस फैसले के बाद ये तैह हो गया है कि लालू यादव अब कोट रूम से सीधे जेल भेजे जाएंगे हाला कि उनकी सजा पर अभी फैसला नहीं दिया गया है कोट 3 जनवरी को सजा पर सुनवाई होगी छे अभियोक्त बरी लालू यादव और पूर्व C.A.M. जगननात्मिशा समेत सभी 22 अभियोक्त कोट रूम पहुँचे थे इन में जगननात्मिशा समेत 6 अभियोक्तों को बरी कर दिया गया है जबकि बाकी सभी को दोशी पाया गया है लालू यादव अब कोट से सीधे रांची की जेल ले जाए जाएंगे ये है पूरा केस साल 1990 से 1994 के बीच देवगर कोशागार से पशू चारे के नाम पर अवेड धंग से 89,27,000 रुपे निकालने का आरोप है इस दोरान लालू यादव बिहार के मुख्यमंत्री थे हाला कि ये पूरा चारा घोटाला 950 करोड रुपे का है जिन में से एक देवगर कोशागार से जुड़ा केस है इस मामले में कुल 38 लोग आरोपी थे जिनके खिलाफ CBI ने 27 अक्टूबर 1997 को मुकदमा दर्ज किया था आज लगभग 20 साल बाद इस मामले में फैसले की घड़ी आई है इस से पहले चाई बासा कोशागार से 37 करोड, 70 लाख रुपे अवेर धंग से निकालने के चारा घोटाले के एक दूसरे केस में सब ही आरोपियों को सजा हू चुकी है ये है आरोपी इस केस में लालू प्रसाद के अलावा पूर्व मुख्यमंत्री जगनात मिश्रा, बिहार के पूर्व मंत्री विद्या सागर निशाद, पीएसी के ततकालिन अध्यक्ष जगदीश शर्मा एवन धुरुव भगत, आर के राना, तीन आये एस अधिकारी फू हो चुकी है, जबकि तीन सीबी आई के गवाह बन गए हैं, वहीं दोने अपना गुनाह को बूल कर लिया था, जिसके बाद उन्हें दो हजार चिदेश शुन्य साथ में ही सजा सुना दी गई थी, इस प्रकार इस मामले में आज अदालत ने कुल 22 आरोपियों के खिलाफ ही अपना फैसला सुनाया, शिव पाल सिंग के अदालत ने इस मामले में सभी पक्षों के गवाहों के बयान दर्ज करने और बहस के बाद अपना फैसला 13 दिसंबर को सुरक्षित रख लिया था, कितनी हो सकती है सजा लालू के वकील चितरंजन प्रसाद ने बताया कि इस मामल में गबन की धारा 409 के तहत, 10 साल और धारा 406 के तहत आजीवन कारवास की भी सजा हो सकती है